नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Lava Z two Max versus Infinix Smart five का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Lava Z two Max में छह पॉइंट आठ आठ इंच जबकि Infinix Smart five में छह पॉइंट सात छह इंच की लेंथ मिलती है, जो कि Lava Z two Max से कम है। विड्थ की बात करें तो Lava Z two Max में तीन पॉइंट ज़ीरो नौ इंच जबकि Infinix Smart five में तीन पॉइंट ज़ीरो सात इंच की विड्थ मिलती है, जो कि Lava Z two Max से कम है। बात करें थिकनेस की तो Lava Z two Max में ज़ीरो पॉइंट तीन पाँच इंच जबकि Infinix Smart five में ज़ीरो पॉइंट तीन पाँच इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। अब बात करते हैं वेट की तो Lava Z two Max में दो सौ सोलह ग्राम्स जबकि Infinix Smart five में दो सौ सात ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही I P S L C D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस दशमलव पाँच रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Lava Z two Max में सेवन पॉइंट ज़ीरो इंचेस जबकि Infinix Smart five में सिक्स पॉइंट एट टू इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही seven hundred twenty by sixteen forty मिलता है। Screen to body ratio Lava Z two Max में चौरासी दशमलव आठ सात प्रतिशत जबकि Infinix Smart five में बयासी दशमलव छः छः प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो Lava Z two Max में दो सौ छप्पन पिक्सेल प्रति इंच जबकि Infinix Smart five में दो सौ तिरसठ पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि Mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Lava Z two Max में चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और Infinix Smart five की बात करें तो इसमें भी हमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Lava Z two Max में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Infinix Smart five की बात करें तो उसमें दस डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। चिपसेट की बात करें तो Lava Z two Max में MediaTek Helio A twenty और Infinix Smart five में MediaTek Helio G twenty five मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो गीगाबाइट रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू दो सौ छप्पन गीगाबाइट्स है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we ten Q देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में छह हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Lava Z two Max में दो कलर्स जबकि Infinix Smart five में तीन कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Lava Z two Max two gigabytes RAM बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सात हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। और बात करें Infinix Smart five की तो वो दो गीगाबाइट रैम बत्तीस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सात हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Lava Z two Max में सात फ़ायदे और दो नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Infinix Smart five की तो उसमें तीन फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Lava Z two Max आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें टेक्नो स्पार्क सिक्स एयर है जो कि सात हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। दूसरा Xiaomi Redmi nine i है जो कि सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। तीसरा Samsung Galaxy F twelve है जो कि आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Infinix Hot ten Play है जो कि आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीज़ में मिलता है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।